हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ prashant और स्वागत है आपका बिग बॉस में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बिग बॉस सीजन 14 को अब 3 हफ्ते लगभग पूरे होने वाले हैं और घर के अंदर हाल ही में पहले कैप्टन को लेकर एक टास्क दिया था बिग बॉस ने और बिग बॉस ने ये टास्क के लिए संचालक बनाया था ejiaz khan और pavitra punia को। ये आप सभी जानते हैं कि कुछ दिनों पहले सिद्धार्थ शुक्ला की टीम में थे ये दोनों और एक टास्क हुआ था और ये टास्क हार गए थे और ये बिग बॉस के घर से बेघर भी हो गए थे। हालांकि उसके बाद इन दोनों को इमरजेंसी के तौर पर फिर ये वापस आए और अब ये दोनों रेड जोन में हैं। इन दोनों को रेड जोन में रखा गया है, लेकिन पहली कैप्टनसी के लिए घर के अंदर एक टास्क किया गया था और इस टास्क के दौरान एजाज और पवित्रा को संचालक बनाया गया था। अब संचालक का काम क्या होता है कि टास्क के दौरान फेयर रहना, कौन किस तरीके से गेम खेल रहा है इस पर नजर रखना और डिसीजन लेना कि आखिर कौन जीता है। लेकिन बिग बॉस का घर हो और संचालक कोई ड्रामा क्रिएट ना करे या बवाल ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? एजाज और pavitra punia दोनों ही काफ़ी ज़्यादा लड़ाई करते हुए दिखाई दिए बीते कुछ दिनों में। जिस तरीके से ये टास्क हुआ कैप्टनसी का, दोनों के बीच पर्सनल लड़ाई इतनी हुई कि लोगों को इनकी लड़ाई पति पत्नी की तरह लगी। जी हाँ, बहुत से लोग यूजर्स हैं जो कि बोल रहे हैं कि इन दोनों की लड़ाई पति पत्नी वाली लड़ाई है। कहीं ना कहीं कई लोग ऐसे भी हैं जो बोल रहे हैं कि डम संचालक, इन दोनों ही संचालकों को लोगों ने डम्प बताया है और बहुत से लोग कह रहे हैं कि दिखने के लिए ये ओवर एक्टिंग कर रहे हैं। तो इनकी लड़ाई पर तरह तरह के रिएक्शन सामने आ रहे हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं ऐसे ही कुछ ट्वीट्स। डम संचालक पवित्रा एंड एजाज, इतनी ओवर एक्टिंग क्यों भाई, क्यों? Ejaz is fair sanchalak, like his game, but at last just because of louder Pavitra Punia, unfortunately Jasmine lost captaincy task with Abhinav Shukla. Felt bad for them. I wish Pavitra should be little bit mature. इसके अलावा एक और यूजर ने लिखा है, एजाज का रोने का सीजन लास्ट तक चलेगा, जो pavitra punia ने उसको नॉमिनेट किया था। अरे भाई बस करो, कितना बोर करोगे। बिग बॉस में रुबीना एंड abhinav shukla के सिवा और एक जोड़ी दिख रही है, संचालक हैं या मियां बीवी का झगड़ा। Unnecessary argument between Pavitra and Ejaz, found Pavitra Punia over reacting. तो देखा आपने कि कोई लोग इसको, इन दोनों की लड़ाई को ओवर रिएक्ट करना बता रहे हैं, कोई लोग बोल रहे हैं कि दिखने के लिए ज़्यादा ही ड्रामा कर रहे हैं, वहीं कुछ लोगों ने इनकी लड़ाई को मियाँ बीवी की लड़ाई बता दिया है। तो आपको मैं ये बता दूं कि एजाज और पवित्रा जो हैं वो इस गेम के लिए एकदम परफेक्ट कंटेस्टेंट्स हैं। वो जब से आए हैं लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं और बार बार मुद्दों पर बोलने की कोशिश करते हैं, लेकिन कैप्टनसी टास्क में इन दोनों की लड़ाई बहुत ही ज़्यादा लेवल पर बढ़ गई। यहाँ पर एजाज जो है वो लगातार यही बोलते हुए नजर आए कि तुमने मुझे नॉमिनेट क्यों किया था, तुमने मुझे नॉमिनेट क्यों किया था। तो वहीं दूसरी तरफ जो पवित्रा हैं वो भी बोलती हुई नजर आई कि मैं आई थी तुम्हारे पास सॉरी बोलने के लिए। तो इस चीज़ को लेकर कि लगातार इन दोनों के बीच झगड़ा चलता रहा। बाकी के घर वाले भी जो थे वो भी कंफ्यूज थे कि आखिर इतना भी क्या जो इतनी बहस कर रहे हैं। कुछ लोग तो सीधा सीधा पवित्रा को, जैसे राहुल हैं, उन्होंने सीधा सीधा बोल दिया था कि ये अभिनव की तरफ थोड़ा सा फेवर दिखा रही है क्योंकि अभिनव को पसंद करती है, उसको अपना क्रश मानती है। तो वहीं दूसरी तरफ जब जैस्मिन और अभिनव को सीधा बिग बॉस ने आउट कर दिया टास्क से, तो वो काफ़ी भड़क गए कि अभिनव की पवित्रा और एजाज की वजह से हम दोनों को बाहर कर दिया गया टास्क में। तो काफ़ी कुछ देखने को मिला, लेकिन एजाज और पवित्रा की लड़ाई लोगों को हजम नहीं हो रही है। लोग इसको ओवर रिएक्ट इनकी बता रहे हैं कि ये लोग ओवर रिएक्ट कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ इन दोनों को मियाँ बीबी का झगड़ा इनका देखने को मिल रहा है लोगों की नज़रों में। वैसे आपको क्या लगता है इनकी लड़ाई पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और Bigg Boss 14 से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए News Express के साथ।